Drishti IAS के ऑडियो आर्टिकल प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज का हमारा आर्टिकल भारतीय इतिहास के महत्वपूर्ण भाग वैदिक काल से संबंधित है। upsc की प्रारंभिक और मुख्य दोनों परीक्षाओं में इस भाग से प्रश्न पूछे जाते रहे हैं। यह आर्टिकल आपके उत्तर लेखन की गुणवत्ता बढ़ाने में सहायता करेगा। यह ऑडियो आर्टिकल सामान्य अध्ययन प्रश्न पत्र एक के इतिहास खंड से जुड़ा है। तो आइए आर्टिकल की शुरुआत करते हैं। वैदिक काल भारतीय इतिहास का एक महत्वपूर्ण युग था, जो लगभग 1500 ईसा पूर्व से 600 ईसा पूर्व तक फैला हुआ था। इस काल का नाम वेदों पर आधारित है, जो इस युग के प्रमुख ग्रंथ हैं। ये वेद धार्मिक, दार्शनिक और सांस्कृतिक दृष्टिकोण से अत्यंत महत्वपूर्ण हैं और भारतीय जीवन की नींव को दर्शाते हैं। वैदिक काल को दो प्रमुख हिस्सों में बांटा जाता है, Rigvedic काल, प्रारंभिक वैदिक काल और uttar Vaidik kal. प्रारंभिक वैदिक काल में आर्य लोग सिंधु और सरस्वती नदियों के क्षेत्रों में बसे थे और मुख्यतः कृषि तथा पशुपालन पर निर्भर थे। इस दौरान वेदों का निर्माण हुआ, जिनमें Rigveda, Yajurveda, Samaveda और अथर्ववेद शामिल हैं। इन वेदों में जीवन के विभिन्न पहलुओं जैसे धर्म, संस्कृति, प्रकृति की पूजा और समाज के कर्तव्यों पर विचार किया गया। उत्तर वैदिक काल में समाज और राजनीतिक संरचनाएं अधिक जटिल हो गई और आर्य लोग गंगा के मैदानों तक फैल गए। इस काल में धार्मिक कर्मकांडों का प्रभाव बढ़ा और समाज में वर्ण व्यवस्था और ब्राह्मणों का प्रभुत्व स्थापित हुआ। आइए अब हम वैदिक काल की सामाजिक संरचना को समझते हैं। वैदिक काल में समाज पितृसत्तात्मक था और परिवार इसकी सबसे छोटी और महत्वपूर्ण इकाई थी। समाज को चार वर्णों में विभाजित किया गया था, जो कार्य और योग्यता पर आधारित थे। इन वर्णों में ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र शामिल थे। ब्राह्मण वर्ग धार्मिक अनुष्ठानों और शिक्षा का नेतृत्व करता था। ये वेदों के ज्ञाता और समाज में ज्ञान और धर्म के प्रचारक थे। क्षत्रिय योद्धा और शासक वर्ग के रूप में राज्य की रक्षा और शासन का कार्य संभालते थे। वैश्य वर्ग व्यापारी, कृषक और पशुपालक था, जो समाज की आर्थिक रीढ़ के रूप में कार्य करता था। शूद्र सेवा और श्रम कार्यों में संलग्न समाज के सबसे निम्न वर्ग में गिने जाते थे। बता दें कि वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था लचीली थी और जातिगत भेदभाव का कोई कठोर स्वरूप नहीं था, लेकिन उत्तर वैदिक काल में यह व्यवस्था कठोर हो गई और सामाजिक असमानता बढ़ गई। महिलाओं को प्रारंभिक वैदिक काल में सम्मान प्राप्त था, वे शिक्षित थीं और धार्मिक अनुष्ठानों में भाग लेती थीं। Rigveda में कई महिला ऋषियों का उल्लेख है। हालांकि उत्तर वैदिक काल में महिलाओं का महत्व धीरे धीरे कम हो गया और वे समाज के धार्मिक और शैक्षिक क्षेत्रों से हटा दी गई। इस प्रकार वैदिक काल की सामाजिक संरचना भारतीय सभ्यता की नींव मानी जाती है।
आइए अब हम वैदिक काल के साहित्यिक योगदान के बारे में जानते हैं। वैदिक साहित्य भारतीय संस्कृति और सभ्यता का आधार है, जिसमें धार्मिक, दार्शनिक और वैज्ञानिक ज्ञान का समृद्ध संग्रह मिलता है। वैदिक साहित्य मुख्यतः चार वेदों Rigveda, Yajurveda, Samaveda और अथर्ववेद के रूप में संरचित है। इनमें सबसे प्राचीन और महत्वपूर्ण ग्रंथ Rigveda है, जिसमें 1028 मंत्र हैं। यह प्राकृतिक शक्तियों जैसे इंद्र, अग्नि, वरुण और वायु की स्तुति करता है और प्राचीन आर्य समाज की धार्मिक और सामाजिक झलक प्रस्तुत करता है। Yajurveda मुख्यतः यज्ञ अनुष्ठानों से संबंधित मंत्रों का संग्रह है। यह वेद यज्ञ विधियों, प्रक्रियाओं का विस्तार पूर्वक वर्णन करता है, जिससे वैदिक काल में यज्ञ के महत्व का पता चलता है। Samaveda Rigveda के कुछ चुने हुए मंत्रों का संगीतबद्ध रूप है। यह वेद भारतीय संगीत की प्रारंभिक नींव रखता है और इसे गान वेद भी कहा जाता है। अथर्ववेद अन्य तीनों वेदों से भिन्न जादू, टोने, औषधियों और सामान्य जीवन के विषयों से संबंधित है। इसमें स्वास्थ्य, कृषि और समाज के व्यावहारिक पहलुओं पर ध्यान दिया गया है। इन चारों वेदों के अलावा ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषद वैदिक साहित्य का हिस्सा हैं। ब्राह्मण यज्ञ की व्याख्या करते हैं, आरण्यक तप और ध्यान पर केंद्रित हैं और उपनिषद दार्शनिक चिंतन का अद्भुत संग्रह है। वैदिक साहित्य ने न केवल धार्मिक और आध्यात्मिक जीवन को दिशा दी, बल्कि विज्ञान, गणित और चिकित्सा जैसे क्षेत्रों में भी भारतीय ज्ञान की नींव रखी। आइए अब हम वैदिक काल की अर्थव्यवस्था को समझने का प्रयत्न करते हैं। वैदिक काल की अर्थव्यवस्था मुख्यतः कृषि पर आधारित थी। इस युग में कृषि को समाज का प्राथमिक व्यवसाय माना जाता था। जौ और गेहूं मुख्य फसलें थीं और खेती के लिए सिंचाई का उपयोग नहीं होता था। कृषि वर्षा पर निर्भर थी, हल के उपयोग और बैलों की मदद से खेती की जाती थी। पशुपालन भी अर्थव्यवस्था का एक प्रमुख हिस्सा था। गाय को धन और समृद्धि का प्रतीक माना जाता था और इसे गोधन कहा जाता था। घोड़े, भेड़, बकरी और हाथी भी पाले जाते थे। उत्तर वैदिक काल में अर्थव्यवस्था ने व्यापार और वस्तु विनिमय प्रणाली के रूप में प्रगति की। अनाज, जानवर और वस्त्र जैसी वस्तुएं विनिमय के प्रमुख साधन थीं। इस काल में समुद्री व्यापार की शुरुआत हुई और अन्य सभ्यताओं के साथ वस्तुओं का आदान प्रदान होने लगा। शिल्पकला, विशेष रूप से बर्तन बनाना, धातु कार्य और आभूषण निर्माण भी अर्थव्यवस्था का हिस्सा बन गए। गौरतलब है कि व्यापार के लिए गाड़ियों और बैलगाड़ियों का उपयोग होता था और मवेशी समाज की समृद्धि का मापदंड थे। उत्तर वैदिक काल में आर्थिक गतिविधियां अधिक जटिल हुई, जिससे समाज में संपत्ति और अधिकार का महत्व बढ़ा। इस प्रकार वैदिक काल की अर्थव्यवस्था कृषि, पशुपालन और व्यापार पर आधारित एक समृद्ध और आत्मनिर्भर प्रणाली थी। आइए अब हम वैदिक काल की राजनीतिक संरचना के बारे में जानते हैं। वैदिक काल की राजनीतिक संरचना मुख्यतः जनजातीय और पितृसत्तात्मक थी, जहां समाज का नेतृत्व राजा, राजन के हाथों में होता था।
Rigvedic काल में शासन व्यवस्था जनजातियों पर केंद्रित थी। प्रत्येक जनजाति का एक मुखिया होता था, जिसे राजन कहा जाता था। राजा का मुख्य कार्य जनजाति की रक्षा करना और न्याय सुनिश्चित करना था। उसे जनजाति की भलाई के लिए उत्तरदायी माना जाता था। राजा को सैन्य अभियानों और यज्ञों के माध्यम से शक्ति का प्रदर्शन करना पड़ता था, लेकिन उसकी शक्ति सीमित थी और वह सभा और समिति जैसे जनसमूह संगठनों के नियंत्रण में था। उत्तर वैदिक काल में राजनीतिक संरचना अधिक संगठित और केंद्रीकृत हो गई। जनजातीय शासन का स्थान स्थायी राज्यों ने ले लिया। राजा की भूमिका अधिक महत्वपूर्ण हो गई और उसे व्यापक अधिकार प्राप्त हुए। राजसत्ता को धार्मिक अधिकारों से जोड़ा गया और राजा को देवराज या ईश्वर का प्रतिनिधि माना जाने लगा। Ashvamedha यज्ञ जैसे अनुष्ठान राजा की शक्ति और अधिकार को वैध ठहराने का साधन बन गए। सभा और समिति जैसे जन संगठन धीरे धीरे कम प्रभावी हो गए और राजा के साथ ब्राह्मण वर्ग का प्रभुत्व बढ़ने लगा। इस काल में कर प्रणाली और प्रशासनिक ढांचे का विकास हुआ, जिससे राज्य अधिक स्थिर और सशक्त हुआ। इस प्रकार वैदिक काल की राजनीतिक संरचना ने भारतीय प्रशासनिक प्रणाली की नींव रखी। आइए अब हम वैदिक काल में कला और विज्ञान की स्थिति को समझते हैं। वैदिक काल में कला और विज्ञान का प्रारंभिक विकास हुआ, जो इस युग की सांस्कृतिक और बौद्धिक प्रगति को दर्शाता है। खगोल विज्ञान और गणित इस काल के विज्ञान के महत्वपूर्ण क्षेत्र थे। वैदिक साहित्य विशेषकर Yajurveda और Rigveda में ग्रह, नक्षत्र और ऋतुओं के ज्ञान का उल्लेख मिलता है। नक्षत्रों और सूर्य की गति के अध्ययन से पंचांग का निर्माण संभव हुआ, जिससे कृषि और धार्मिक अनुष्ठानों का समय निर्धारण किया जाता था। गणित में संख्याओं का उपयोग और ज्यामितीय अवधारणाओं का प्रारंभिक विकास वैदिक यज्ञों की संरचनाओं में देखा जा सकता है। चिकित्सा विज्ञान का उल्लेख विशेष रूप से अथर्ववेद में मिलता है, जहां जड़ी बूटियों और औषधियों के उपयोग का विस्तृत वर्णन है। रोगों के उपचार और स्वास्थ्य के प्रबंधन के लिए औषधीय पौधों का ज्ञान उस समय के वैज्ञानिक दृष्टिकोण को दर्शाता है। यह काल आयुर्वेद के प्रारंभिक स्वरूप के विकास का भी साक्षी है। कला के क्षेत्र में Samaveda ने संगीत की नींव रखी। वैदिक संगीत मंत्रों को गाने के लिए उपयोग किया जाता था और यह भारतीय संगीत के शास्त्रीय स्वरूप का आधार बना। इसके अलावा यज्ञों की वास्तुकला और मूर्तिकला की तकनीकें कला के अन्य पहलुओं को दर्शाती हैं। इस प्रकार वैदिक काल में कला और विज्ञान का अद्भुत समन्वय भारतीय सभ्यता की प्रगति का मार्गदर्शक बना। आइए अब नजर डालते हैं निष्कर्ष की तरफ। वैदिक काल भारतीय सभ्यता का स्वर्णयुग था, जिसने भारतीय समाज, संस्कृति और धर्म की नींव रखी। यह काल न केवल धार्मिक दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण था, बल्कि सामाजिक, राजनीतिक और सांस्कृतिक दृष्टिकोण से भी गहरी छाप छोड़ गया। वेदों का निर्माण इस काल के दौरान हुआ, जो भारतीय ज्ञान, संस्कृति और दार्शनिक विचारों का खजाना बने। वैदिक काल ने भारतीय जीवन के लिए स्थायी आदर्श स्थापित किए, जो आज भी हमारे जीवन का हिस्सा है। इसके सिद्धांत और शिक्षा न केवल अतीत की धरोहर है, बल्कि आज भी भारतीय समाज में प्रभावी और प्रासंगिक है।
इस युग ने भारतीय संस्कृति को एक दिशा दी और इसकी मूलभूत धारा आज भी हमारी धार्मिक, सामाजिक और सांस्कृतिक पहचान में जीवित है। तो व्यूवर्स, आज के लिए बस इतना ही। चर्चा को विराम देते हुए नोट करते हैं आज का सवाल। वैदिक काल के आर्थिक जीवन का स्वरूप कैसा था? कृषि, व्यापार और अन्य आर्थिक गतिविधियों के संदर्भ में इस काल की प्रमुख विशेषताओं का विवेचन कीजिए।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।